Good evening everyone, 7th class. Today is second of November और डे है मंडे। तो जैसा कि आपको पता है कि फोर्थ ऑफ नवंबर को जो है वो आपका एस ए वन साइंस का एग्ज़ाम है। मैं आपको बता दूँ कि आपको जो एग्ज़ाम आएगा वो आएगा टोटल फिफ्टी मार्क्स का। जो आपका एस ए वन एग्ज़ाम होगा वो होगा टोटल फिफ्टी मार्क्स का, फाइव जीरो फिफ्टी मार्क्स का, ठीक है। उसमें कुछ एम सी क्यूज़ होंगे, कुछ बड़े क्वेश्चन भी होंगे टू या थ्री मार्क्स के, ठीक है, फाइव मार्क्स का भी हो सकता है। टोटल आपको सेवन चैप्टर में से आएगा। आपने, आपको मैंने आज सिक्स चैप्टर का रिवीजन के लिए बोला था। आज हम डिस्कस करेंगे सिक्स चैप्टर के कुछ एम सी क्यू जो आप पहले भी पढ़ चुके हैं, पहले भी इनको हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, पहले भी इन इनसे जो है वो इनका टेस्ट हो चुका है, एम सी क्यूज टेस्ट हो चुका है। फिर भी मैं यहाँ पे फिर से आपके रिवीजन के लिए इस वीडियो को बना रहा हूँ। तो सिक्स चैप्टर के लिए ये एम सी क्यूज़ हैं। कल आपने जो है वो सेवन्थ चैप्टर को अच्छे से पढ़ना है और कल आपका सिलेबस भी कंप्लीट हो जाएगा। परसों आपका पेपर होगा थ्री, तीन बजे से, तीन बजे से पाँच बजे तक, टू आवर का होगा, ठीक है। टोटल जो है वो टू आवर का होगा, टू आवर का होगा, ठीक है। तो आपने जो है वो एक सीट ले लेनी है। सबसे पहले आपने एक सीट ले लें क्योंकि ये स्कूल रिकॉर्ड में रखा जाएगा, ठीक है। तो आपने जो है वो एक या दो दिन में स्कूल में जमा करवाने हैं सारे पेपर, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सिक्स चैप्टर का रिवीजन। सिक्स चैप्टर से रिलेटेड कुछ एम सी क्यूज़ हैं। सबसे पहले बता दूँ कि सिक्स चैप्टर है हमारा physical एंड chemical change, ठीक है। चेंज के बारे में इसमें पढ़ेंगे चेंज होता क्या है, ठीक है। तो चेंज भी कई प्रकार के चेंज होते हैं, जैसे कि चेंज यहाँ पे हम लोग जनरली टू टाइप के चेंज पढ़ेंगे, physical change and chemical change. सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि physical change क्या होता है और chemical change क्या होता है, ठीक है। physical change और chemical change होता क्या है। physical change यहाँ पे लिखा और chemical change यहाँ पे लिखा है। देखिए physical change वो चेंज होता है जिसमें कि physical प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है, ठीक है, और chemical change में केमिकल प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है। अच्छा, physical change में कौन कौन सी physical प्रॉपर्टीज़ चेंज हो जाती है, जैसे कि मान लो किसी चीज़ का कलर हो गया, किसी चीज़ का कलर हो गया, किसी चीज़ की शेप हो गई, ठीक है, किसी चीज़ का शेप हो गया, वो चेंज हो गया, तो उसको जो वो physical प्रॉपर्टी बोला जाएगा। जैसे साइज़ हो गया, साइज़ चेंज हो गया। जैसे एक वुड का पीस है मेरे पास, उसको मैंने जो है वो बीच में से काट दिया, दो टुकड़े कर दिए उसके, तो उसका साइज़ चेंज हो गया, इसका मतलब physical change हो गया, ठीक है। उसकी स्टेट चेंज हो जाए तो भी physical change ही होगा। स्टेट का मतलब है जैसे सॉलिड, लिक्विड, गैस, ठीक है, ये चेंज हो जाए तो भी physical change होगा, ठीक है। तो मैंने बताया आपको कि physical change क्या होता है। physical change में किसी भी चीज़ की जो है वो कलर, शेप, साइज़ या स्टेट चेंज हो जाए तो उसमें बोलेंगे हम physical change. इंपॉर्टेंट ये है कि ये जो है वो रिवर्सिबल है, रिवर्सिबल है, ठीक है। रिवर्सिबल का मतलब है कि उसको फिर से वैसे का वैसा बनाया जा सकता है। जैसे मान लो एग्जांपल के लिए रबड़ ले लिया मैंने, एक रबड़ जो होता है रबड़, ठीक है, उसको आपने खींचा, उसको आपने खींचा और फिर से छोड़ दिया, फिर से अपनी पोजीशन में आ जाता है, इसका मतलब वो रिवर्सिबल है, ठीक है। इसमें एक और बात याद रखिए physical change में कि इसमें कोई भी नया सबस्टांस नहीं बनता है, कोई भी नया सबस्टांस नहीं बनता है, नो न्यू सबस्टांस, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल के लिए मेल्टिंग ऑफ आइस, आइस का मेल्ट होना, आइस का जो है वो पिघल जाना, ठीक है। आइस पिघल गई तो पानी बन गया, पानी से जो है वो फिर से टेम्परेचर डाउन हो गया तो आइस बन जाएगी, ठीक है। उनकी physical प्रॉपर्टी चेंज हो रही है लेकिन कोई नया सबस्टांस नहीं बन रहा है क्योंकि वो रिवर्सिबल भी है, ठीक है। आइस से मैं आइस से वाटर बन रहा है, वाटर से आइस बन रहा है, ठीक है। तो I hope कि physical प्रॉपर्टी आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं केमिकल प्रॉपर्टी की, ठीक है। अब बात करेंगे केमिकल प्रॉपर्टी की। तो केमिकल प्रॉपर्टीज़ में जिसकी जो है वो केमिकल प्रॉपर्टी चेंज हो जाए वहाँ पे हम लोग बोलेंगे chemical change हो गए। जिसकी इसका बेस्ट एग्जांपल है rusting of iron. Rusting of iron में जो है वो जो लोहा होता है, जो आयरन होता है, उसमें जो वो रस्ट लग जाती है, उसमें रस्ट लगने के कारण जो है वो ऑक्सीडाइज हो जाता है, ठीक है। ऑक्सीडाइज हो जाना मतलब कि उसमें chemical change हो चुका है, वो पहले जैसा नहीं रहा है, ठीक है। याद रखिए उसका जो है वो वेट भी थोड़ा बढ़ जाता है, ठीक है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि रस्टिंग लगने पर, ठीक है, लोहे में जंग लगने पर जो उसका वेट घटता है या बढ़ता है तो उसका वेट भी बढ़ जाता है, ठीक है। तो याद रखिए जिसमें chemical change हो, ऐसा चेंज हो जाए जिसमें कि केमिकल हो, chemical change हो जाए, और इसमें याद रखिए नया सब्सटेंस बनेगा। जिसमें आपको लगे कि नया सब्सटेंस बन रहा है उसको आप लोग बोलेंगे chemical change होगा। ओके, तो physical change और chemical change के बारे में हमने डिस्कस किया, क्योंकि सारा चैप्टर जो है physical change और chemical change के बारे में ही है। तो चलिए आगे देखते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है फोटोसिंथेसिस। ये बोल रहा है कि फोटोसिंथेसिस क्या है। आपको पता है कि फोटोसिंथेसिस में जो वो जो प्लांट्स होते हैं अपना फूड तैयार करते हैं इसी प्रोसेस से, ठीक है। इसमें जो वो आपको पता है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो वो लेते हैं, ऑक्सीजन छोड़ते हैं, नया सब्सटेंस भी बन रहा है, ठीक है। ऑक्सीजन बन रही है ना लास्ट में, तो नया सब्सटेंस भी बन रहा है। जिसमें नया सब्सटेंस बने वो chemical change हुआ, इसका मतलब है ये क्या है, photosynthesis are chemical change. Okay, next देखिए, आपने ये देखना है जिसमें नया सब्सटेंस बन जाए chemical change है, जिसमें कोई नया सब्सटेंस ना बने वो physical change है, और रिवर्सिबल है physical change और इरिवर्सिबल होता है chemical change, क्योंकि नया सब्सटेंस बन चुका है। जैसे मान लो chemical change का एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे दूध से मान लो दही बन गया, ठीक है, मिल्क से जो वो कर्ड बन गई, दही बन गई, ठीक है। अब क्या आप उसको रिवर्सिबल कर सकते हैं? दही से जो वो दूध बन सकता है? नहीं बन सकता, ठीक है। कर्ड से जो वो मिल्क नहीं बन सकता, तो ये इरिवर्सिबल हुआ। जो चीज़ इरिवर्सिबल हो उसको chemical change ही बोला जाएगा, जो रिवर्सिबल हो जाए वो physical change है। I hope कि आप physical और chemical change में समझ चुके होंगे डिफरेंस। तो सारे क्वेश्चन जितने भी 25 क्वेश्चन है सभी इसी से रिलेटेड है, तो जल्दी जल्दी इसको डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट है डिसॉल्विंग शुगर इन वाटर, ठीक है। इसमें थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा।
डिसॉल्विंग शुगर इन वाटर, ठीक है, वाटर को जो वो शुगर को जो है वो वाटर के अंदर डिसॉल्व कर दिया, या जो नमक होता है, ठीक है, आयोडीन, तो उसको जो वो जो साल्ट होता है उसको वाटर के अंदर मिक्स कर दिया मान लो, ठीक है, तो क्या वो मतलब कि उसको जो वो फिर से निकाला जा सकता है? यस, उसको जो वो फिर से निकाला जा सकता है, ठीक है। कई सारे क्रिस्टलाइजेशन या कई सारे मेथड होते हैं, नए तरीके होते हैं उसको निकालने के, ठीक है, तो ऐसा पॉसिबल है, इसलिए ये जो है वो रिवर्सिबल है। जो रिवर्सिबल होता है वो physical change होता है, जो रिवर्सिबल होता है वो physical change होता है, इसलिए डिसॉल्विंग शुगर इन वाटर क्या है, physical change है, ध्यान दें physical change है। नेक्स्ट है बर्निंग ऑफ कोल, ठीक है, कोल होता है कोयला, तो कोयले का जलना क्या है, कोयले का जलना क्या है, देखा देखिए कोयला जल गया तो जो वो एसिड में कन्वर्ट हो गया, राख बन गई उसकी, ठीक है, राख बन गई तो इसका मतलब है वो फिर से जो वो कोयला नहीं बन सकता, ठीक है, जो इरिवर्सिबल है तो ये क्या हुआ, chemical change हुआ, chemical change हुआ। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, देखिए मेल्टिंग ऑफ वैक्स, ठीक है, मेल्टिंग ऑफ वैक्स, इसने बोला वैक्स का जो मोम होता है उसका मेल्ट होना, ठीक है, उसका मेल्ट होना, मेल्ट ही हो रहा है, जल थोड़ा ना रहा है, इसने बोला मेल्टिंग ऑफ वैक्स, ठीक है। इसके दो एग्जाम्पल है, एक है मेल्टिंग ऑफ वैक्स, एक है बर्निंग ऑफ वैक्स, ठीक है, दोनों में ध्यान दें, उसको भी हम देखेंगे। यहाँ पे इसने सिर्फ बोला कि मेल्टिंग ऑफ वैक्स, तो मेल्टिंग ऑफ वैक्स जो है वो physical change हुआ, क्योंकि उसको जो है वो फिर से आ, मतलब कि मेल्ट हो रहा है, जब वो टेम्परेचर ज़्यादा हो गया तो मेल्ट हो गया वो, जब टेम्परेचर कम हो जाएगा फिर से अपनी पोजीशन ले लेगा, वैक्स फिर से बन जाएगा, मतलब कि ये physical change है ना कि chemical change. नेक्स्ट देखते हैं beating aluminium to make aluminium foil, ठीक है। अब देखिए ये बोल रहा है कि एल्यूमिनियम को जो वो एल्यूमिनियम को जो है वो आ, पीट पीट के जो है वो एक आ, मतलब कि एक तार जैसी बना दी है, ठीक है, एक फॉइल जैसी बना दी है, हाँ, तो वो कौन सा चेंज हुआ, देखिए उसने अपनी पोजीशन चेंज कर ली है, ठीक है, उसने जो है वो पोजीशन नहीं, उसने अपनी जो भी शेप है, शेप चेंज हो गई है, और हमने पढ़ा था शेप, साइज, स्टेट या कलर चेंज हो जाए physical change होता है, तो बी ऑप्शन इज़ राइट, उसने शेप और शेप अपनी चेंज कर ली तो physical change. Digestion of food, देखिए फूड का डाइजेशन, ठीक है, इसमें भी टू टाइप के चेंज हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे सिर्फ डाइजेशन बोला है तो सिक्स्थ का हो जाएगा आंसर नंबर बी हो जाएगा chemical change. कैसे? क्योंकि डाइजेशन हो रहा है, फूड का डाइजेशन जो वो अंदर हो रहा है, ठीक है, फूड का डाइजेशन अंदर हो रहा है, और कोई नया सब्सटेंस बन रहा है और वो इरिवर्सिबल भी नहीं है, सॉरी इरिवर्सिबल है, वो रिवर्सिबल भी नहीं है, इसका मतलब है वो chemical change हो रहा है। अब देखिए जैसे ही हम लोग उसको, जैसे मान लो हमने फूड इनटेक किया, फूड खाया, ठीक है, फूड अंदर गया, माउथ में गया, उसको जो छोटे छोटे पार्टिकल में चेंज कर दिया। जैसे वो छोटे छोटे पार्टिकल में चेंज हुआ, उसकी जो वो हमने साइज चेंज कर दिया, शेप चेंज कर दी उसकी, साइज चेंज कर दिया उसका, ठीक है। जैसे साइज चेंज किए वहाँ पे physical change हुआ, लेकिन जब डाइजेस्ट हुआ तो वहाँ पे chemical change हुआ। तो आपको आगे शायद क्वेश्चन आएगा, लेकिन डाइजेशन ऑफ फूड क्या होगा, chemical change होगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन। यहाँ पे टोटल इस चैप्टर के जो वो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, जो कि बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, और मुझे उम्मीद है कि आप सब जो है वो इन क्वेश्चन को, इस वीडियो को देख के जो है पूरा चैप्टर अच्छे से समझ जाएंगे कि physical change और chemical change कहाँ क्या हो रहा है, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन है, cutting a log of woods into a pieces. मैंने पहले बोला कि जो वुड है उसके छोटे छोटे पीस कर दिए तो वहाँ पे physical change हुआ, वहाँ पे जो वो physical change हुआ। ये बोल रहा है कि is a chemical change, ठीक है। तो वहाँ पे जो वो कोई नया सब्सटेंस थोड़ी ना बन रहा है, नया सब्सटेंस बनेगा तभी तो उसको chemical change बोला जाएगा, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि ये chemical change है, तो ये गलत बोल रहा है, गलत स्टेटमेंट है, तो this is false, ठीक है। एट देखिए question number eight, formation of manure from leaves is a physical change. ये बोल रहा है कि जो मैन्योर है, ठीक है, लीव्स से जो वो जैसे मान लो खाद बन रही है, ठीक है, लीव्स जो वो गल सड़ के जो वो खाद बन रही है, वहाँ पे तो chemical change हो रहा होगा, क्योंकि नया सब्सटेंस बन चुका है और वो रिवर्सिबल भी नहीं है, इरिवर्सिबल है, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि physical change है, गलत बोल रहा है फिर से, क्योंकि ये chemical change है, तो ये फिर से फॉल्स हो जाएगा। एट का हो जाएगा बी ऑप्शन सही। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, iron pipes coated with zinc, ठीक है, आयरन की पाइप है उसको जो वो जिंक की कोटिंग कर दी है, जिंक की परत चढ़ा दी है उसके ऊपर ताकि जंग ना लगे। Do not get rusted easily, ठीक है, ये सही बोल रहा है। गैल्वेनाइजेशन इसको बोलते हैं। गैल्वेनाइजेशन का मतलब होता है जिंक की एक कोटिंग कर देना बाहर से, जैसे कि लोहा होता है उसमें जंग लग जाता है, पानी जो वाटर होता है उसके साथ जो वो रिएक्शन कर लेता है तो जंग लग जाता है, ठीक है, रस्ट लग जाता है, तो उसको उसके ऊपर एक जिंक की कोटिंग कर दी जाती है, जिंक की परत चढ़ा दी जाती है ताकि उसमें वाटर जो वो डायरेक्ट कांटेक्ट में, वाटर या एयर जो वो डायरेक्ट कांटेक्ट में ना आए, इसलिए उसको जंग लगने से, रस्ट लगने से रोका जाता है। तो ये सही है, सही स्टेटमेंट है, this is true. Question number ten देखिए, iron and rust are the same substance, ठीक है, आयरन अलग होता है, लोहा, रस्ट लग जाती है मतलब कि वो ऑक्सीडाइज हो चुका है, तो ये बिल्कुल सेम नहीं है, ठीक है, ये जो वो अलग अलग है। तो आ, ये हो जाएगा, ये बोल रहा है सेम सब्सटेंस, ये फॉल्स है, ठीक है, सेम सब्सटेंस नहीं है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, condensation of steam is not a chemical change. Condensation of steam is not a chemical change, ठीक है, तो ये बोल रहा है कि not a chemical change, वहाँ पे chemical change नहीं है, ठीक है। आपको पता है कि इवेपोरेशन, वेपोराइजेशन क्या होता है, जैसे नीचे से जब वो वाटर जो है वो, जैसे मान लो ये वाटर है, जब ये वेपर में चेंज हो गया तो वहाँ पे बोलते हैं वेपोरेशन। जब ऊपर जाके बादल बन गए, क्लाउड्स बन गए, तो वहाँ पे क्या हुआ, कंडेंसेशन हुई, मतलब कि जो, आ, जो वेपर थे वो वाटर में चेंज हो गए, तो वेपर का वाटर बनना, ठीक है, तो ये बोल रहा है कि chemical change नहीं है, तो ये सही है, chemical change नहीं है क्योंकि ये physical change है, क्योंकि वो अपना जो है वो स्टेट चेंज हो रही है। हमने पढ़ा था physical change में स्टेट, जैसे सॉलिड लिक्विड गैस, तो वहाँ पे भी लिक्विड का चेंज हो रहा है क्योंकि वो रिवर्सिबल भी है। देखिए यहाँ पे वेपर जो है वो वाटर में चेंज हो रहा है, वाटर वेपर में चेंज होगा, तो ये रिवर्सिबल है ना कि इरिवर्सिबल, ठीक। कोई नया सब्सटेंस थोड़ी ना बन रहा है, नया सब्सटेंस नहीं बन रहा है, इसका मतलब है कि ये chemical change नहीं है, तो ये physical change है, तो इसे बोल रहा है कि ये chemical change नहीं है, तो this is true. Question number twelve देखिए, the chemical name of rust, ठीक है, रस्ट का केमिकल नेम भी याद रखिए F E two O three, ठीक है, यहाँ पे टू और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एफ ई, ये जो टू है इसके बेस में लिखा जाता है और ओ ये भी यहाँ पे लिखा जाता है, ठीक है, तो इसका आप लोग ध्यान रखें F E two O three जो है वो केमिकल नेम है रस्ट का। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, question number thirteen. Question number thirteen है, when carbon dioxide is passes through a lime water, ठीक है, लाइम वाटर जैसे कि, अ, जैसे नींबू पानी हो गया, ठीक है, अ, it turns milky due to the formation of, ठीक है, ये बोल रहा है कि जब कार्बन डाइऑक्साइड जो वो पास किया जाता है लाइम वाटर से, तो वो बोल रहा है कि वो जो है वो मिल्की हो जाता है, तो वो किसकी फॉर्मेशन से होता है, वो होता है कैल्शियम कार्बोनेट की, अ, फॉर्मेशन से, कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, तो थर्टीन का हो जाएगा सी ऑप्शन सही, calcium carbonate. Question number fourteen देखिए, the chemical name of baking soda, तो बेकिंग सोडा का जो केमिकल नेम है, ठीक है, बेकिंग सोडा का जो केमिकल नेम है वो है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो वो बेकिंग सोडा का केमिकल नेम है, इसको भी आप याद रखिए। ओके, नेक्स्ट देखिए, two method by which rusting of iron can be prevented are, ठीक है, वो रहा है कि रस्टिंग ऑफ आयरन, मतलब कि लोहे को जंग लगने से प्रिवेंट मतलब कि रोका जा सकता है, तो किस किस के द्वारा रोका जा सकता है, अ, तो अप्लाई ऑयल, ठीक है, नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे दो ऑप्शन है, यहाँ पे एक ही दे रखा है। गैल्वेनाइजेशन एंड पेंटिंग, यस सही ऑप्शन है। गैल्वेनाइजेशन का मतलब होता है कि उसमें जो वो जिंक की एक कोटिंग कर देना, ठीक है, ताकि उसको डायरेक्ट कांटेक्ट में ना आए एयर के या वाटर के, ताकि उसमें जंग ना लगे। तो गैल्वेनाइजेशन सही है, पेंटिंग करने से भी सही है, ठीक है। तो यहाँ पे हीटिंग एक ऑप्शन था, इस सही नहीं हुआ, हीटिंग करने से जंग नहीं रुकता है, ठीक है। तो galvanization and painting, B option is right option, B option is right option. Question number sixteen देखिए, changes in which only dash property of a substance changes are called physical change. ये बोला है कि physical change में कौन सी प्रॉपर्टी चेंज होती है ओनली, तो physical प्रॉपर्टी चेंज होती है, बहुत ही सिंपल है, तो physical प्रॉपर्टी चेंज होती है। नेक्स्ट देखिए, changes in which new substance are found, ठीक है, जिसमें न्यू सब्सटेंस बने वो कौन सा चेंज होता है, तो भी हमने पढ़ा कि वो chemical change होता है, ठीक है, physical change में कोई नया सब्सटेंस तो नहीं बनता है, तो this is answer chemical change. Question number eighteen देखिए, क्वेश्चन नंबर एटीन है, when baking soda is mixed with lemon juice, ठीक है, बेकिंग सोडा को मिक्स कर दिया लेमन जूस से, bubbles are found with the evolution of a gas, what type of change. अब देखिए यहाँ पे जब हमने उसको मिक्स किया, ठीक है, मिक्स किया तो उसको जो है वो सेपरेट तो किया जा सकता है, ठीक है, सेपरेट नहीं किया जा सकता, लेकिन यहाँ पे ध्यान दें कि बबल्स आर फाउंड, कोई नई चीज़ बनी है क्योंकि वहाँ से जो वो अंदर से कोई ना कोई गैस निकल रही है, ठीक है, गैस निकल रही है, इसका मतलब एक नया सब्सटेंस बन रहा है, जिसमें नया सब्सटेंस बने वो chemical change होता है, तो our answer is chemical change, ठीक है, यहाँ से ही हमें पता चल चुका है कि ये chemical change होगा क्योंकि बबल्स आर फाउंड, क्योंकि कोई ना कोई गैस निकल रही है, एवोल्यूशन ऑफ गैस, ठीक है, ओके। नेक्स्ट देखिए बर्निंग ऑफ वैक्स, हाँ यहाँ पे जो वो, आ, वो आ गया फिर से बर्निंग ऑफ वैक्स और एक था मेल्टिंग ऑफ वैक्स। मेल्टिंग में जो वो physical change है, लेकिन यहाँ पे बर्निंग ऑफ वैक्स मतलब कि उसका जल जाना, जब वो जल गई तो कोई और नया सब्सटेंस गैस निकल रही है, ठीक, गैस निकल रही है, धुआँ निकल रहा है ऊपर, ठीक है, तो वो नया सब्सटेंस बन रहा है, तो बर्निंग ऑफ वैक्स मतलब कि वो एसिड में चेंज होगी, राख में चेंज होगी, कोई नया सब्सटेंस बन चुका है, ठीक है, अगर ऐसे समझे तो वो जो है वो physical change होगा, ना कि chemical change होगा। ईटिंग ऑफ फूड, <clears throat> अब देखिए यहाँ पे ध्यान दें, मैंने आपको पहले बता दिया कि जो ईटिंग ऑफ फूड, जब हम फूड खा रहे हैं, जब हम उसको चबा रहे हैं, च्यू कर रहे हैं, ठीक है, तो वो छोटे छोटे पार्टिकल में चेंज हो रहा है। पहले इतना था, फिर छोटा छोटा हमने चबाया उसको, हमने च्यू किया उसको, तो छोटे छोटे पार्टिकल में चेंज हुआ। जैसे ही छोटे छोटे पार्टिकल में चेंज हुआ उसका शेप और साइज जो है वो हमने चेंज कर दिया, तो वहाँ पे तो physical change हुआ, फर्स्ट physical change, और जब डाइजेस्ट हुआ तो chemical change. तो यहाँ पे ऑप्शन सही हो जाएगा both physical and chemical change. Breaking down of larger food particle, ठीक है, तो बहुत ही सिंपल है, ये बोल रहा है कि लार्जर फूड पार्टिकल जो वो स्मॉल पार्टिकल में चेंज हो रहे हैं तो उसका शेप और साइज चेंज हो गया, तो this is physical change. Question number twenty two देखिए, सेटिंग ऑफ कर्ड, ठीक है, कर्ड का बनना, दही का बनना, तो दही का बनना जो physical change है क्योंकि वो इरिवर्सिबल है, ठीक है, क्योंकि उसको जो वो फिर से दूध नहीं बनाया जा सकता उसका, तो जिसको जो इरिवर्सिबल हो, जिसको रिवर्स ना किया जा सके और कोई नया सब्सटेंस भी बन चुका है, दूध से दही बन चुका है, नया सब्सटेंस है, तो वो chemical change होगा।
Option B is right. Question number twenty three, crystal of copper sulphate. ठीक है, crystal of copper sulphate are prepare by the method of, तो ये तो बहुत ही सिंपल है, क्रिस्टलाइजेशन से जो वो क्रिस्टल बनते हैं, सिंपल है। ठीक है, ओके नेक्स्ट देखते हैं last two question. Second last question है, uh, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है दोनों। Twenty fourth question, the gas we use in the kitchen is called liquefied petroleum gas. ठीक है, आप लोग भी जो गैस होती है, जो सिलेंडर होता है उसमें एलपीजी गैस होती है, ध्यान रहें, uh, याद रखें। इन द सिलेंडर, ठीक है, इट एग्जिस्ट एज लिक्विड, उसमें जब वो लिक्विड की फॉर्म में वो होता है अंदर, लेकिन जो ये बोल रहा है कि जब वो comes out from the cylinder, जब वो बाहर निकलती है तब जब वो गैस की फॉर्म में निकलती है, यहाँ पे जो वो चेंज ए बताया गया है। ठीक है, जब लिक्विड से जब वो गैस बन गई तो चेंज ए हुआ। ठीक है, देन इट बर्न्स, जब वो जल जली, ठीक है, जब वो जो वो जलना स्टार्ट किया उसने, वन होना स्टार्ट हुआ, चेंज बी हुआ। ठीक है, द फॉलोइंग स्टेटमेंट, मतलब कि कौन कौन से चेंज हुए हैं, तो यहाँ से इसने बोला कि चूज द करेक्ट वन. ठीक है, तो सबसे पहले ध्यान दें कि उसने जो वो अपनी प्रॉपर्टी चेंज कर दी। कौन सी प्रॉपर्टी चेंज की? उसने जो वो अपनी स्टेट चेंज किया। जैसे ही अंदर जो वो लिक्विड था, ठीक है, मान लो लिक्विड है, जैसे वो बाहर निकली तो आ, वो गैस बन गई। ठीक, गैस बन गई, इसने अपनी उसने अपनी स्टेट चेंज कर दी, उसने अपनी physical प्रॉपर्टी चेंज कर दी। फर्स्ट physical change होगा, फर्स्ट जो वो physical change होगा। सेकंड देखिए, सेकंड जब वो जला, ठीक है, तो नया सब्सटेंस बना, तो वो जो वो धुआँ निकल रहा है, नया सब्सटेंस है, ठीक है, तो वहाँ पर जो वो chemical change हो, तो इसने बोला कि तो हमें पता चल चुका है कि ए जो है वो physical change है और बी जो है वो chemical change है। तो चलिए देखते हैं कौन कौन सा ऑप्शन सही होगा, कौन सा ऑप्शन सही होगा। Both A and B are chemical change, नहीं, ए तो physical change है, ऑप्शन ए इज रॉन्ग है। बी देखिए, प्रोफेस sorry process A is a chemical change, नहीं, प्रोफेस प्रोसेस ए तो physical change है, बी है chemical change. सी ऑप्शन देखिए, process B is a chemical change, yes, C option is right, process B is a chemical change. यहाँ बोला none of this process is a chemical change, तो बी जो वो chemical change है, तो हमारा सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर यहाँ पे कोई एक ऑप्शन ऐसा होता कि A is a physical change, A जो physical change है, बी जो वो chemical change है, तो वो ऑप्शन सही हो जाता। Last one, anaerobic bacteria digest animal waste and produce biogas. ये बोला है कि एनारोबिक बैक्टीरिया होता है वो डाइजेस्ट कर जाता है एनिमल का जो वेस्ट होता है, एनिमल वेस्ट को डाइजेस्ट कर पाता है, ठीक है, कर जाता है, और वो बायोगैस जो वो प्रोड्यूस करता है, वहाँ पे चेंज ए हो रहा है। The biogas is then burn as fuel, जब वो बायोगैस जो वो फ्यूल के आ, मतलब वो जल रही है, ठीक है, बर्न हो रही है, तो वहाँ पे physical सॉरी चेंज भी हो रहा है। तो इसने बोला कौन सा ऑप्शन सही होगा इनमें से। तो देखिए सबसे पहले जब वो बैक्टीरिया जब वो डाइजेस्ट कर रहा है, हमने पढ़ा डाइजेस्ट जब कोई चीज़ होती है तो वहाँ पर तो physical सॉरी chemical change ही होता है। जब वो कोई चीज़ जल रही है तो वहाँ पर भी chemical change हो रहा है, क्योंकि वो उसको जो वो रिवर्सिबल नहीं किया जा सकता, ठीक है। इस बात पे ध्यान दें कि उसको रिवर्सिबल बिल्कुल नहीं किया जा सकता, जिसको रिवर्सिबल नहीं किया जा सकता वो chemical change है। तो दोनों ही यहाँ पे chemical change हुए, तो option D is right, both A and B are chemical change, ठीक है। तो I hope कि आप इन ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन को अच्छे से आपने देखा होगा। अगर एक बार समझना है तो फिर से देखिए, परसों आपका पेपर होगा, कल आपने सेवन्थ चैप्टर को रिवाइज करना है। Okay, thank you.